Velocity of a particle moving on a straight line as a function of time, v equals to 5 minus t दिया हुआ है। Distance covered in first 10 seconds, तो पहले 10 सेकंड में कितना डिस्टेंस कवर करेगी बॉडी। देखो velocity से डिस्टेंस पे आ रहे हैं ना, और velocity time इक्वेशन दी हुई है। सीधा सीधा जब भी ऐसा क्वेश्चन दिखे वी टी ग्राफ बना लो, ग्राफ से डरो मत, straight line ग्राफ दिख रहा है अपन को, कोई यहाँ पे हाइपरबोला वो कुछ नहीं बन रहा है, बिल्कुल सिंपल straight line ग्राफ होगा क्योंकि y equals to m x plus c के फॉर्मेट में है ये। तो देखो यहाँ पे, तो ये अपनी इक्वेशन है v equals to minus t plus five, minus t को मैंने लिख दिया minus one into t plus five, और नीचे लिख दिया y equals to m x plus c. तो c कितना हो गया अपना, 5 हो गया। एक्स एक्सिस पे क्या आएगा, एक्स एक्सिस पे टाइम आएगा, वाई एक्सिस पे velocity आएगी। m माइनस वन, एम का मतलब होता है टेन थीटा, टेन थीटा का मतलब होता है स्लोप, एम टेन थीटा ये सब स्लोप ही होते हैं, तो स्लोप कितना है 1, यानी कि टेन थीटा भी 1 है, स्लोप एम टेन थीटा एक ही चीज है। टेन थीटा की वैल्यू 1 कब होती है, 45 डिग्री पे, यानी कि जो हमारी लाइन बनेगी ना वो एक्स एक्सिस से 45 डिग्री का एंगल बनाएगी, लेकिन यहाँ माइनस का साइन है, माइनस का साइन है, तो मतलब स्लोप होगा अपना नेगेटिव, यानी कि ये वाला जो एंगल होगा ये one, one thirty five degree होगा और ये वाला एंगल होगा 45 डिग्री, क्योंकि अपन जो स्लोप देखते हैं वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस से देखते हैं। तो अगर ये स्लोप पॉजिटिव होता तो ऐसे लाइन बनती है अपनी ये 45 डिग्री, ठीक है। तो टेन फोर्टी फाइव और टेन वन वन थर्टी फाइव एक ही वैल्यू होती है, बस साइन बदल जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे माइनस वन है अपना स्लोप, तो एंगल हो जाएगा 135। आ गई बात समझ में? तो ये अपनी लाइन ऐसे बनेगी। इंटरसेप्ट, इंटरसेप्ट क्या अपना सी, सी होगा 5, ये हो गया अपना 5, ग्राफ बन गया, अब कोई दिक्कत ही नहीं है। Velocity टाइम ग्राफ का जो एरिया होता है, ये एरिया, अगर अपन टोटल, अपन को क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं निकालने के लिए, डिस्टेंस कवर्ड, तो पॉजिटिव एरिया ये नेगेटिव एरिया, लेकिन डिस्टेंस नेगेटिव नहीं होता है। डिस्प्लेसमेंट बोलेगा, अगर इसको मैंने एरिया को ए वन माना है, इसको एरिया को ए टू माना है, तो डिस्प्लेसमेंट बोलेगा तो A one minus A two करूंगा, और अगर डिस्टेंस बोला तो डिस्टेंस सारे एरिया को ऐड करते जाना है अपन को, ठीक है ना। चलो, तो यहाँ से अपन ने एक straight line ड्रॉ कर दी। अब क्वेश्चन को और रीड करते हैं कि distance travelled in first 10 second. तो अब अपन यहाँ पे एक चीज़ और देखते हैं कि जो मेरी ये वाली इक्वेशन बन रही है y equals to, uh, v equals to 5 minus t, क्या किसी टाइम पे velocity मेरी जीरो भी होती है? हाँ, जीरो भी होती है। तो जी-, जीरो कहाँ पे होती है? आप क्या करो, जो अपने पास ये इक्वेशन बनी है ना v equals to 5 minus t, जो अपन को गिवन है इक्वेशन, इसको जीरो के इक्वल भी पुट करके देखो, तो अपना टाइम आता है 5 सेकेंड्स। इसका मतलब कि लाइन जो बनेगी अपनी वो 5 प्लस 5 से शुरू होगी, यहाँ से 135 डिग्री का एंगल बनाएगी और सीधी जाएगी ऐसे, सीधी लाइन रहेगी क्योंकि कांस्टेंट स्लोप है, तो सीधी लाइन रहने वाली है। और यहाँ पे जीरो आएगा फाइव सेकेंड्स पे। तो स्टेप्स देख लो, ऐसा क्वेश्चन जब भी देखे स्टेप्स देख लो। पहले कंपेयर करो y equals to m x plus c से, m निकाल लो c निकाल लो, हो गया। उसके बाद ये चेक करो, सेकंड स्टेप, उसके बाद ये चेक करो कि कहीं पे velocity जीरो तो नहीं हो रही, तो जो भी velocity की इक्वेशन दी हुई है उसको इक्वल टू जीरो पुट कर दो, सेकंड स्टेप। तो आपको पता लग जाएगा भाई यहाँ पे velocity जीरो हो रही है। अब तो अपन ने तो straight line ही डालनी है, straight line डाल दो। ये एरिया ये एरिया सेम से है, ट्राइंगल है दोनों, हाफ ये बेस ये हाइट है ना, तो half base into height. Same इसके लिए भी सेम हाइट है सेम बेस है, क्योंकि straight line है तो सम ऊपर भी और नीचे भी सेम एरिया बनेंगे। तो इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे, सॉल्व करेंगे तो 25 मीटर अपना टोटल डिस्टेंस आ जाएगा।